हेलो दोस्तों, डीसीसी क्लासेस में आप लोगों का स्वागत है। नए वर्ष की शुभकामनाएं भी आप लोगों को और साथ ही नवरात्र के पहले दिन की भी शुभकामनाएं आप लोगों को। आज हम लोग इस क्लास में मानव रोगों से संबंधित बातों पर चर्चा करेंगे, जो कि कंपटीशन के दृष्टिकोण से ही एक महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है और मानव स्वास्थ्य और उससे संबंधित जो रोग हैं उससे तमाम परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न बनते हैं, जिस पर हम लोग आज बृहद चर्चा करेंगे। देखिए, जो रोग हैं मानव से, उसमें मानव से संबंधित रोगों की जो चर्चा है उसको हम दो भागों में बांट के करेंगे, एक संक्रामक रोग और एक असंक्रामक रोग। देखिए, संक्रामक रोग उन रोगों को कहते हैं जिनका प्रसार किसी जीव के द्वारा हो, और जिन रोगों का प्रसार किसी जीव के द्वारा नहीं होता है उसे हम असंक्रामक रोग की श्रेणी में रखते हैं। तो इस प्रकार रोगों को हम संक्रामक और असंक्रामक दो भागों में बांट सकते हैं आसानी से। इन संक्रामक रोगों का प्रसार किसी जीव के माध्यम से होता है और असंक्रामक रोगों में जीव नहीं होता है, या तो डिफिशियंसी की कमी, चाहे विटामिन हार्मोन्स की कमी कह सकते हैं, ठीक है, या किन्हीं अन्य कारणों से ये आप कह सकते हैं, या फंक्शनल डिसीज जिसमें हम मतलब लेते हैं हार्मोन्स की कमी या, या अधिकता के कारण उनसे संबंधित रोगों को रखते हैं। तो यदि हम ऐसे जीव, ऐसे रोगों को रखें जो संक्रामक रोग हैं, तो संक्रामक रोगों की श्रेणी में आप देखेंगे जो जीवों से जिनका प्रसार होता है उसमें हम बैक्टीरिया लेंगे, जीवाणु, वायरस ले सकते हैं, प्रोटोजोआ ले लेंगे, फंगस ले लेंगे और कृमि ले लेंगे। इन सभी से जो जो रोग फैलते हैं उन्हें हम संक्रामक रोग कहते हैं। जैसे कि बैक्टीरिया से संबंधित, बैक्टीरिया से फैलने वाली जो बीमारी है उसमें हम रखेंगे जैसे हैजा को। हैजा आपका एक प्रकार के संक्रामक रोग है क्योंकि ये एक बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है। हैजा, हैजा में आप देखेंगे इसके जो जीवाणु का नाम है वो विब्रियो कालेरी, विब्रियो कालेरी नामक जीवाणु इस रोग में, इस रोग का कारक है। और यह रोग जो है गंदगी से फैलता है। मक्खियों, मक्खियाँ इसकी वाहक होती हैं, गंदे स्थानों पर बैठ जाती हैं और यदि हमारे भोजन खुला रहता है उस पर आके वो मक्खियाँ बैठती हैं तो उससे आपको हैजा फैलने का या हैजा की बीमारी हो जाती है। इस बीमारी में आदमी को बार-बार उल्टी और दस्त होता है, जिससे उसके शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिसे हम डिहाइड्रेशन कहते हैं। शरीर और पैर में ऐंठन आ जाती है और इलाज के अभाव में रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। इसके लिए हम कुछ कह सकते हैं कि उपाय कर सकते हैं घर पर ही। जैसे यदि कोई हैजा से ग्रसित व्यक्ति है तो आप उसके लिए ठंडे पेय पदार्थों को देंगे, पानी की जिससे कमी न होने पाए। आप ओ आर एस का घोल दे सकते हैं उसको, या ओ आर एस का घोल आपके पास ओ आर एस नहीं है घर पर तो घर पर ही नींबू पानी का घोल बनाकर आप उसे पिलाते रहिए और ठंडी चीज़ों का सेवन कराइए, जैसे पुदीना हुआ, अमृत धारा हुआ, इनसे आपको राहत मिलेगी हैजा की बीमारी में। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि हैजा एक संक्रामक रोग है जो जानलेवा भी है। यदि इलाज समय पर नहीं हुआ तो जानलेवा हो सकता है। हैजे का आजकल टीका भी लगाया जाता है। दूसरा आप देखेंगे टाइफाइड बीमारी है, जो एक संक्रामक बीमारी है टाइफाइड, जिसे हम मियादी बुखार भी कहते हैं या उसी का एक नाम मोती झरा रोग है टाइफाइड में। इसके जो बैक्टीरिया का नाम है ये साल्मोनेला टाइफोसा, साल्मोनेला टाइफोसा एक जीवाणु है जो पानी के गंदे पानी या आप कह सकते हैं ख़राब पानी के कारण ये बीमारी हो जाती है। इसके बैक्टीरिया ख़राब पानी में रहते हैं और ये जो हम ख़राब पानी को पीते हैं तो उसके बैक्टीरिया हमारे शरीर में जाकर टाइफाइड बीमारी पैदा कर देते हैं। इससे हमारा आंत जो है प्रभावित हो जाता है और लक्षण आपको दिखने लगेंगे। पाँच से बीस दिनों के अंदर इसके लक्षण दिखेंगे। धीरे धीरे बुखार होगा, सर दर्द होगा और जब ये अपने उच्चतम स्तर पर पहुंचेगा तो बॉडी पर लाल लाल दाने भी निकल आते हैं। यही टाइफाइड के लक्षण हैं। इसका इलाज है, टाइप का टीका भी लगता है बच्चों में जिससे टाइफाइड न हो, और इसकी इसका इलाज आसान है। आराम से आप अपने चिकित्सक से परामर्श करके टाइफाइड का इलाज किया जा सकता है। टाइफाइड का उचित इलाज न होने पर इससे भी मृत्यु हो सकती है। इसलिए टाइफाइड भी एक प्रकार से संक्रामक बीमारी है, क्योंकि इसके भी जो प्रसार का कारण है वो एक जीव ही है। हम दूसरी बीमारी लेंगे जो कि बैक्टीरिया से ही फैलती है, उसको हम देखेंगे टिटनेस। टिटनेस जो है एक टिटेनी नामक बैक्टीरिया से होता है और यह जो टिटेनी बैक्टीरिया है यह जब गंदे, मतलब आप कह सकते हैं कि घोड़े की लीद या जंग लगे लोहे पर इसके बैक्टीरिया पाए जाते हैं और कहीं कट जाए या ब्लड से संपर्क में आ जाए तो इसके बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करते हैं। तंत्रिका तंत्र जब प्रभावित होता है तो धीरे धीरे व्यक्ति का शरीर धनुष के आकार में तन जाता है। इसीलिए इस रोग को हम धनुष टंकार रोग भी कहते हैं, टिटनेस को। टिटनेस के लिए डीपीटी का टीका लगता है, जो मतलब त्रिगुण टीका माना जाता है कि तीन बीमारियों का टीका है, डिप्थीरिया, टिटनेस, काली खांसी। डीपीटी का टीका लगाया जाता है बच्चों में, जिससे टिटनेस से बचा जा सके। टिटनेस से एटीएस का भी टीका लगता है, जिससे टिटनेस से बचा जा सकता है। उसके बाद आप देखेंगे टीबी है, जिसे हम तपेदिक कहते हैं। ये भी एक प्रकार से बैक्टीरिया ही इसका वाहक है, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। बैक्टीरिया इसका जो है ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस नामक जो बैक्टीरिया है यह व्यक्ति के शरीर में पहुंचता है और व्यक्ति संक्रमित हो जाता है और उसे टीबी हो जाती है। टीबी से जो प्रभावित अंग है उसे हम फेफड़ा कहते हैं, क्योंकि इसमें व्यक्ति को खांसी आती है, बलगम आता है, बलगम के साथ खून भी आता है, जिससे व्यक्ति बार बार जब खांसता है तो उसका फेफड़ा प्रभावित होता है और इलाज के अभाव में मृत्यु भी हो जाती है। टीबी को ही हम तपेदिक भी कहते हैं, क्षय रोग कहते हैं, या क्षमा रोग कहेंगे, या काक रोग कहते हैं। ये टीबी के, के कई नाम हैं, जो मुख्य रूप से है तो तपेदिक ही, लेकिन उसे क्षय रोग भी कहा जाता है, या क्षमा कहा जाता है, काक रोग भी कहा जाता है। इसके बैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस है। अब आप देखेंगे इसके बैक्टीरिया जो है वायुमंडल में आसानी से फैले रहते हैं और व्यक्ति के श्वास द्वारा वायुमंडल में यदि हम सांस लेते हैं तो ये हमारे श्वास के माध्यम से हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रकार से टीबी का प्रसार हो जाता है कि टीबी जो है व्यक्ति के शरीर में एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पहुंच जाता है और मानव संक्रमित हो जाता है। तो टीबी के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है, जिससे बैसिलिस, बीसीजी का मतलब होता है बैसिलिस कालमेट ग्यूरिन, ये बीसीजी का टीका लगाया जाता है जिससे टीबी से हम बचें। बैक्टीरिया से ही फैलने वाली अन्य बहुत सारी बीमारियां हैं आप देखेंगे, जिसमें आप एंथ्रेक्स भी देखेंगे। एंथ्रेक्स एक ऐसी बीमारी है जो बैक्टीरिया से ही फैलती है और एंथ्रेक्स जो है ये एक दुर्घटनावश होता है, क्योंकि जानवरों में ही एंथ्रेक्स क्या है रहता है, और बकरी में तो उसको यदि मानव खाता है तो उसमें भी एंथ्रेक्स के वायरस बैक्टीरिया चले जाते हैं। और एंथ्रेक्स जो बीमारी है ये पाँच से दस दिन के अंदर व्यक्ति को फीवर होगा और यदि इसमें इलाज समय से नहीं हुआ तो फिर व्यक्ति की मृत्यु संभव है इसमें, आपका एंथ्रेक्स बीमारी में।
एंथ्रेक्स का प्रयोग हम जैविक हथियार के रूप में भी करते हैं। इसको हम पाउडर के रूप में लिफाफे में रखकर कहीं भेज सकते हैं, ऑफिस में, किसी घर में, वायुमंडल में इसे हम छोड़ सकते हैं। वायुमंडल में हम छोड़ देंगे तो एक एक निश्चित मात्रा हम छोड़ेंगे तो एक निश्चित क्षेत्र में उसका आसानी से प्रसार हो जाता है और वहाँ के लोग इससे संक्रमित हो सकते हैं। डॉक्टर योगेंद्र सिंह ने एंथ्रेक्स का टीका बनाया था, जिससे एंथ्रेक्स से हम लोग बच सकते हैं। इस प्रकार आप देखेंगे बहुत सारी बीमारियाँ ऐसी हैं जो बैक्टीरिया से होती हैं, जीवाणु से होती हैं। जैसे इसके अलावा भी आप देखेंगे कि आपका पीलिया है, जिसमें लीवर प्रभावित होता है पीलिया में। इसके बाद सुजाक है, गोनोरिया है, सिफिलिस है, ये अन्य सारी बीमारियां जो हैं, डिप्थीरिया है, ये सारी बीमारियां कहीं ना कहीं जीवाणुओं के द्वारा ही फैलती हैं। यदि इन जीवाणुओं से हम चाहे टीका लगा के अपनी इम्यूनिटी पावर बढ़ा लें या स्वयं खान पान सही करके इम्यूनिटी पावर बढ़ाएं, तो हम इन बीमारियों से निजात पा सकते हैं। इसलिए शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होनी चाहिए। शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली यदि मजबूत नहीं है तो हम विभिन्न रोगों की चपेट में आ जा आ सकते हैं। ऐसे ही आप देखेंगे कि बैक्टीरिया के अलावा वायरस जनित भी तमाम बीमारियां हैं। वायरस जनित में आप देखेंगे कि जो वायरस से फैलता है, वायरस से फैलने वाली बीमारियां आपका एड्स है, रेबीज है जो कुत्ते के काटने से होता है। इसके अलावा आप देखेंगे हेपेटाइटिस है, इंसेफ्लाइटिस है, मेनिंजाइटिस है, सार्स है, आपका इबोला है, कोरोना है। ये सारी की सारी बीमारियां एक वायरस से होती हैं, जो वायरस जनित बीमारी है आपका। इसके अलावा खसरा भी आप देखेंगे, गलसुआ खसरा जो है, खसरा भी आपका छोटी माता और बड़ी माता, डेंगू, अन्य बीमारियां भी वायरस से ही होती हैं। तो पहले हम डेंगू को देखेंगे कि डेंगू जो है ये एक एडीज मच्छर के काटने से फैलता है। एक मच्छर है जिसका नाम एडीज मच्छर है और एडीज मच्छर के काटने से डेंगू की बीमारी हो जाती है। इस डेंगू में क्या होता है, व्यक्ति को बुखार आता है, शरीर में पूरा दर्द होता है और पूरा शरीर जो है में खून की कमी होने लगती है, प्लेटलेट्स की संख्या बहुत तेज़ी से गिरने लगती है और इसीलिए इस बुखार को हम हड्डी तोड़ बुखार भी कहते हैं। इसमें व्यक्ति के धीरे धीरे प्लेटलेट की मात्रा इतनी कम हो जाती है कि यदि इलाज सही समय पर नहीं हुआ तो रोगी की मृत्यु भी हो जाती है।
तो एडीज मच्छर इस डेंगू का वाहक है। एडीज मच्छर से ही डेंगू की बीमारी होती है। इसके अलावा आप देखेंगे एड्स की बीमारी है। एड्स जो है, जिसका full form acquired immuno deficiency syndrome, इसका पूरा नाम है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। इसके वायरस का नाम हम देखें तो एचआईवी है। एड्स के वायरस का नाम एचआईवी है। ये जो बीमारी है एड्स, ये एक ऐसी बीमारी है कि यदि किसी व्यक्ति एड्स से पीड़ित है तो उसकी प्रतिरक्षा प्रणाली पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाती है और जो विभिन्न रोग के बैक्टीरिया हैं, जो वायरस हैं, उस पर अटैक करते हैं और वह तमाम रोगों से ग्रसित हो जाता है। जहां एड्स के रोगी का शरीर भी फूलने लगता है, फूल जाता है, क्योंकि एड्स की जो बीमारी है, ये जो हमारी टी लिम्फोसाइट कोशिकाएं होती हैं, जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली होती है टी लिम्फोसाइट कोशिका, तो टी लिम्फोसाइट कोशिका चूँकि जीवाणुओं को मारती है, जीवाणुओं को मारने का काम करती है, किलर कोशिका के नाम से हम इसको जानते हैं, तो ये टी लिम्फोसाइट कोशिका पर ही इसका अटैक होता है। जैसे टी फोर लिम्फोसाइट जो कोशिका होती है, टी एट लिम्फोसाइट आगे होता है, इस दोनों में इंटरल्यूकिन प्रणाली के माध्यम से एक संदेश भेजा जाता है कि T eight lymphocyte T four पर जब अटैक होता है तो टी एट के पास भेज दिया जाता है संदेश और एंटीबॉडीज बना के एंटीबॉडीज बनाकर भेज देते हैं, जिससे लड़ने में आसानी हो जाती है और बैक्टीरिया या वायरस को मारते हैं, मारकर भगा मतलब उनका भक्षण कर देते हैं या उनको मारकर गिरा देते हैं। तो इस प्रकार से हम देखेंगे कि जो एड्स के वायरस हैं ये इतने खतरनाक होते हैं कि ये उसी इंटरल्यूकिन प्रणाली पर ही अपना प्रहार करते हैं और इंटरल्यूकिन प्रणाली को ध्वस्त करके टी एट और टी फोर का जो कनेक्शन है उसे अलग-अलग कर देते हैं। टी एट के पास कोई सूचना ही नहीं पहुंचती है और टी फोर लिम्फोसाइट लड़ते लड़ते हार जाती है। इस प्रकार मानव का पूरा प्रतिरक्षा प्रणाली ध्वस्त हो जाता है और एड्स से वो पीड़ित हो जाता है। एड्स के वायरस उसके शरीर में फैलाव करने लगते हैं, द्विगुणन की क्रिया करके अपना प्रसार करने लगते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि एड्स से बचने के लिए बहुत सारे उपाय बताए गए हैं कि एड्स से कैसे बचा जा, जा सकता है। जैसे असंक्रमित यौन संबंध न करिए, आप संक्रमित सुइयों का प्रयोग नहीं करें, जो नशीले पदार्थों का लोग सेवन करते हैं, एक व्यक्ति कई इंजेक्शन लगा के नशीले पदार्थों का सेवन करता है, इससे भी एड्स हो, हो, हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान यौन संबंध नहीं बनाना चाहिए, इससे भी एड्स होने के खतरे फिर बढ़ते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि एड्स जो है आप देखेंगे कि सेविंग कराते समय, सेविंग से भी एक ही ब्लड से या दो चार व्यक्तियों का हो रहा है सेविंग, तो हो सकता है कोई एड्स का रोगी हो तो उसके ब्लड का संपर्क आपके ब्लड से हो जाए तो एड्स का फैलाव हो जाता है। तो इन सभी चीज़ों से सामान्य आप सामान्य जानकारी है कि इन सभी चीज़ों से आपको बचना चाहिए। यदि इससे हम बचते हैं तो एक हद तक हम इसे रोकने में सक्षम हो सकते हैं कि हम नहीं एड्स के, के वायरस से हम बच सकते हैं। अब रही बात कि एड्स का जो परीक्षण होता है वो किस विधि से होता है। एड्स के रोगियों का परीक्षण जैसे पहले रैपिड जांच से होता है, यदि रैपिड जांच में वो पॉजिटिव पाया गया तो फिर इलीसा पद्धति के द्वारा उसकी जांच की जाती है और इलीसा पद्धति निन्यानवे परसेंट सही माना जाता है कि निन्यानवे परसेंट उसके जो आंकड़े हैं सही बताते हैं। तो यदि इलीसा पद्धति में भी आप पॉजिटिव आ गए तो इसका मतलब है आप एड्स के रोगी हैं। तो इलीसा पद्धति जो है एक ऐसी पद्धति है जिससे एड्स के रोगियों की पहचान होती है। इससे अलावा भी आप देखेंगे बहुत सारे जांच हैं जो एड्स के लिए की किए जाते हैं। जैसे आप देखेंगे वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट है, करपास जांच है, रीपा जांच है, ये कहीं ना कहीं पीसीआर जांच है। तो ये सब एड्स के ही परीक्षण के लिए है। एड्स का परीक्षण इनसे किया जाता है। लेकिन मुख्य रूप से प्रचलित विधि जो है इलीसा, क्योंकि बाकी विधियां काफ़ी खर्चीली हैं जिनका हम उपयोग अभी सामान्य लोगों के लिए नहीं कर पा रहे हैं। इलीसा पद्धति से ही लोगों का परीक्षण किया जा रहा है। एड्स में आप देखेंगे जो एड्स का पहला रोगी था अफ्रीका में पाया गया एड्स का, लेकिन अफ्रीका एड्स का रोगी नहीं, सॉरी, अफ्रीका जो है एड्स का जन्म स्थान है और युगांडा उसकी राजधानी है। लेकिन अफ्रीका का जो पहला रोगी है वो कैलिफोर्निया में पाया गया, यूएसए कैलिफोर्निया में पाया गया था। लेकिन एड्स का जन्म स्थान अफ्रीका है और युगांडा एड्स की राजधानी मानी जाती है। और आज तो भारत में भी एड्स के मामले बहुत ज़्यादा हो गए हैं, करीब हर साल आंकड़े निकलते हैं और उसमें वृद्धि ही हो रही है। हम प्रयास कर रहे हैं, भारत सरकार लगातार लोगों को को जागरूक कर रही है कि एड्स से किस प्रकार बचें और बचने का हम लोग प्रयास भी कर रहे हैं। लेकिन एड्स का प्रसार जो है कहीं ना कहीं अपना दिन प्रतिदिन उसमें वृद्धि हो रही है एड्स के रोगियों की। और एड्स एक ऐसी घातक बीमारी है जिसके होने पर सारी बीमारियां उसे अपने चपेट में ले लेती हैं। तो एड्स से बचने के लिए हमें जो सावधानियां बताई गई हैं उनका हमें ध्यान रखना चाहिए और उनका पालन भी करना चाहिए। इसी प्रकार आप देखेंगे कि वायरस से संबंधित जो दूसरी बीमारियां हैं, जैसे रेबीज, आप देखेंगे रेबीज एक ऐसी बीमारी है जिससे जो कुत्ते के काटने से या गीदड़ के काटने से फैलती है, जिसमें रेबीज के वायरस हों। कुत्ता, बिल्ली, बंदर भी इसमें माना जाता है, लेकिन मुख्य रूप से हम देखें तो कुत्ते और गीदड़ के काटने से रेबीज के वायरस तेज़ी से फैलते हैं। यदि कुत्ता, कुत्ते में रेबीज के वायरस हैं और कुत्ते ने आपको काट लिया तो ये समझिए कि आप में रेबीज के वायरस चले गए हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं तत्काल उसके वायरस आपको दिखें, कुछ दिन में भी दिख सकते हैं, सालों में भी दिख सकते हैं और बीसों साल में देखा गया है कि इसके वायरस एक्टिव हुए हैं। और जब इसके वायरस एक्टिव हो जाते हैं शरीर में तो समझिए कि फिर आपकी मृत्यु निश्चित है। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें सौ परसेंट मृत्यु निश्चित है। रेबीज, इसको हम हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। ऐसी बीमारी जिसे जिसमें पानी को देखकर डर लगे, पानी से आदमी डरता है, इसीलिए इस बीमारी को हम कहते हैं हाइड्रोफोबिया, क्योंकि इसमें रोगी पानी को देखकर उछलता है, कूदता है, डरता है, क्योंकि पानी में उसका चेहरा जो है कुत्ते की तरह दिखता है, इसलिए वह देखकर उसको उछलता है। और इस बीमारी में भी तंत्रिका तंत्र ही प्रभावित होता है। धीरे धीरे जहाँ पर कुत्ते का निशान होता है, चिलमिलाहट होती है, जलन होती है और बाद में आपको फीवर भी आने लगता है, आप जैसे भौंकने लगते हैं, कुछ ऐसी हरकतें करने लगेंगे कि जिससे आपको रोकना कठिन हो जाता है। ऐसे रोगियों को इसीलिए हाथ पैर बांध के रखा जाता है जिससे उनके नाखून किसी दूसरे व्यक्ति को न लगे, नहीं तो दूसरा व्यक्ति भी रेबीज़ से संक्रमित हो सकता है और वह दूसरे व्यक्ति में भी रेबीज़ के वायरस चले जाएंगे तो अगला भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। इसलिए ये कहा जाता है कि रेबीज़ के रोगियों को जो है हाथ पांव बांध कर रखना चाहिए, थोड़ा सतर्कता से से रखना चाहिए। और रेबीज़ का टीका लगवाना, जैसे ही कुत्ते ने काटा रेबीज़ का टीका लगवाना चाहिए। रेबीज़ के टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी। लुई पाश्चर ने रेबीज़ के टीके की खोज की है, जो जिनके टीके का नाम है रेबीपुर और एच डी सी बी, ये दो टीके हैं जिनको लगवाकर हम रेबीज़ से निजात पा सकते हैं। इसी प्रकार से आप देखेंगे कि आपका इंसेफ्लाइटिस है, इंसेफ्लाइटिस भी क्यूलेक्स मच्छर के काटने से फैलता है। क्यूलेक्स मच्छर काटते हैं तो इंसेफ्लाइटिस की बीमारी होती है, जिसमें आपका मस्तिष्क प्रभावित होता है और मस्तिष्क प्रभावित होगा, इसमें बच्चे को तेज़ बुखार आएगा, श्वास मार्ग जो है प्रभावित होता है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत होती है और बाद में आप देखेंगे पूर्वांचल की ये ऐसी बीमारी है जिसको सुनने से बच्चा सहम जाता है कि इंसेफ्लाइटिस का नाम लेते ही हम लोग सहम जाते हैं कि पूर्वांचल इस रोग से काफ़ी प्रभावित है, क्योंकि तराई का बेल्ट है और इन जगहों पर इसके वायरस जो हैं, ये जो मच्छर हैं, धान के खेतों में ज़्यादा पाए जाते हैं और इन्हीं मच्छरों के काटने से इस प्रकार की बीमारी फैलती है। तो इसलिए इन मच्छरों से बचने के लिए हमें मच्छरदानी का भी प्रयोग करना चाहिए या अपने आसपास पानी का जहाँ पर जमाव हो मिट्टी का तेल डाल डाल देना चाहिए या अन्य उपाय करने चाहिए जिससे हम इस बीमारी से बच सकें। होने पर तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। आजकल इस पर काफ़ी सरकार जोर भी दे रही है कि इंसेफ्लाइटिस से बच्चों को बचाया जाए। इंसेफ्लाइटिस का टीका भी लगाया जा रहा है, जेई जापानी इंसेफ्लाइटिस का टीका भी सरकार लगवा रही है, जिससे आपको लगवाना चाहिए, जिससे आपके बच्चे की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होगी। इससे मस्तिष्क प्रभावित होता है, ध्यान में रखिएगा।